अपने नसीब को यानी अपने भाग्य को और दूसरे को दोष क्यों देना मेरे दोस्त? जब अपने सपने हमारे हैं तो कोशिश भी तो हमारी होनी चाहिए ना। अक्सर हम क्या करते हैं, नसीब को दोष देते हैं कि हमारे नसीब में ये नहीं था तो हमें नहीं मिला, ये रोते रहते हैं। और ये कौन रोते हैं? जो मेहनत करना नहीं चाहते हैं और इच्छा रखते हैं बहुत बड़ी बड़ी। आप ये सोचो ना, अगर सपने आप देख रहे हैं तो कोशिश भी आपकी होनी चाहिए। भाग भाग्य को या फिर दूसरे को दोष देकर क्या फायदा है, ठीक है। तो अगर कोई ड्रीम आप देख रहे हैं अपने लिए, अपने फ्यूचर के लिए, तो उसके लिए जान लगाना भी आपका बहुत पहला फर्ज बनता है, ठीक है। क्लास को स्टार्ट करूंगा, उसके पहले बोलूंगा क्लास का टाइमिंग आप सभी देख लेना। जैसे कल आपका ए टू जेड सारा क्लास चला था, आज भी जो है आपका ए टू जेड सारा का सारा क्लास ऑन टाइम चलेगा। और आज कवर करेंगे हम सभी 17 जनवरी के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के साथ। उसके पहले बोलूंगा क्लास अच्छा लगता है तो एक लाइक जरूर करिएगा, और चैनल पर जो भी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा ताकि हर एक क्लास का अपडेट मिलता रहे। और किसी भी एग्जाम के लिए online practice set, mock test या फिर स्पीड टेस्ट जो है आप हमारे एप्लीकेशन success key98 का डाउनलोड करने के बाद एप्लीकेशन के ऊपर भी दे सकते हैं हर एक एग्जाम का, ठीक है। अगर तीन सौ उनचास वाला पैकेज बाई करते हैं तो एक साल के वैलिडिटी के साथ एक साल तक जितने भी एग्जाम आपके होंगे रेलवे, एसएससी, बैंक का, हर एक एग्जाम का 20-25 सेट आपको दिया जाएगा ताकि एग्जाम से पहले आप सभी जज कर पाओ कि आप कितना स्कोर कर पा रहे हैं, ठीक है। जैसे आप देख पाओ, देख पा रहे होंगे बैंक के सारे एग्जाम का, रेलवे का, एसएससी का, सारे एग्जाम का टेस्ट आपको वहां पर मिल जाएगा हमारे एप्लीकेशन के ऊपर। या फिर अगर चाहते हैं कि नहीं मॉक टेस्ट आपको लैपटॉप पर देना है तो success key98 dot net पर जाकर दे सकते हैं, ठीक है। तो देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन 17 जनवरी का क्या निकल कर आ रहा है हमारे सामने। और आज का जो पहला प्रश्न है वह यह है कि हाल ही में मीनाती मिश्रा, जिनका हाल ही में निधन हो गया है, वह किस चीज में प्रसिद्ध थी, ये आपको बताना है। तो फोटो में ही आपको देखकर लग गया होगा यह एक डांसर है, ठीक है। तो बिल्कुल सही, यह एक डांसर है, ऑप्शन नंबर बी। आप फोटो में भी देख पा रहे होंगे यह एक नृत्य कर रही है और यही है आपकी मीनाती मिश्रा। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस संस्थान को जल्द ही राष्ट्रीय महत्व के संस्थान का दर्जा मिलेगा?
Which institution will soon get the status of institution of national importance? और ये स्टेटस मिलने जा रहा है कौन से संस्थान को? तो वो है आपका गुजरात आयुर्वेद विश्वविद्यालय, ऑप्शन नंबर आपका डी। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, भारत सरकार ने किस देश के साथ अंतरिक्ष सहयोग पर एक समझौता साइन किया है? यानी अंतरिक्ष सहयोग के ऊपर इंडिया और किस राष्ट्र के बीच में जो है वो डील साइन हुआ है, ये आपको बताना है। The India government has signed an memorandum of understanding on space cooperation with which country, और वो कौन सा है? तो वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, मंगोलिया। और आज का आपका पहला प्रश्न यही है कि मंगोलिया का राष्ट्रपति का नाम क्या है, वहां का करेंसी क्या है और वहां का कैपिटल यानी वहां का राजधानी क्या है। यह तीन चीज आपको कमेंट कर कर बताना है। यह आपका आज का पहला प्रश्न है। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, सरकार के पूर्वोत्तर में प्राकृतिक गैस की आपूर्ति के लिए कितने करोड़ के परिव्यय के साथ एक परियोजना को मंजूरी दी गई है, ये आपको बताना है। और वो अमाउंट कितना है? तो वो अमाउंट है आपका 5000 करोड़ रुपए। ठीक है, और ये जितने भी आपके जो प्राकृतिक गैस की आपूर्ति के यानी जो भी गैस सप्लाई आपका पाइप वगैरह बैठेगा, यह कौन बैठाएगा? तो इंद्रधनुष गैस ग्रिड लिमिटेड। ठीक है, इसको पूरा जो है वो पूरा का पूरा जो भार है इस कंपनी को दिया जा रहा है। ठीक है ना, चलो अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, भारतीय Railway द्वारा वीडियो निगरानी प्रणाली के अंतर्गत आने वाले स्टेशन की कुल संख्या कितनी है? अब बहुत सारे रेलवे स्टेशन पर है, अब सभी रेलवे स्टेशन जो है वो सीसीटीवी के अंडर रहेगा सभी, तो वहां पर क्राइम वगैरह बहुत कम होगा। ये तो पहला एक सेफ्टी चीज हो गया। कितने स्टेशन पर पहला ये जो एक्सपेरिमेंट है वो आजमाया जा रहा है? तो स्टार्टिंग के नौ सौ तिरासी रेलवे स्टेशन जो है वो वीडियो निगरानी प्रणाली के अंतर्गत रहने वाला है, स्टार्टिंग के नौ सौ तिरासी रेलवे स्टेशन। और ये सारा काम किस कंपनी को दिया गया है? तो रेलटेल। रेलटेल जो है वो सारा वीडियो सिस्टम जो है वो स्टार्टिंग के नौ सौ तिरासी रेलवे स्टेशन पर जो है वो इंस्टॉल यानी बैठाएगा। ठीक है ना। अगला प्रश्न हमारे सामने है, इकतीसवां अंतर्राष्ट्रीय पतंग महोत्सव का शुभारंभ कहाँ किया गया था? तो वो किया गया था साबरमती के नदी के किनारे, यानी अहमदाबाद में। ऑप्शन नंबर आपका डी। अहमदाबाद कहाँ पड़ता है? तो गुजरात में पड़ता है। गुजरात के सीएम कौन है? तो विजय रूपानी। वहां के राज्यपाल कौन है? तो वहां के राज्यपाल है आपके आचार्य देवव्रत। कैपिटल तो वो है आपका गांधीनगर। अगला प्रश्न हमारे सामने है, दुनिया के सबसे तेजी से बढ़ते शहरी क्षेत्र की सूची में किस राज्य के तीन शहर शामिल है? सबसे world fastest fast fastest growing urban region कौन सा है इंडिया में? थ्री सिटी जो है इंडिया कौन सा राज्य का है? तो वो है आपका केरला, यानी कि केरल, ऑप्शन नंबर आपका बी। और वो तीन शहर कौन सा है केरल का, तो आप सभी के सामने है, ठीक है। और एक बात, केरल के बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट आप सभी को पता है, राज्यपाल जो है वो आरिफ मोहम्मद खान है, कैपिटल राजधानी तिरुवनंतपुरम है, और वहां के सीएम कौन है? तो पिनाराई विजयन, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, भारत का पहला स्वदेशी विमान वाहक पोत विक्रांत किस वर्ष में चालू किया जाएगा, ये आपको बताना है। India first indigenous aircraft carrier Vikrant will be commissioned in which year, और वो साल है आपका 2021 तक जो है वो शुरू कर दिया जाएगा। यानी भारत का पहला स्वदेशी विमान वाहक पोत, पोत जो विक्रांत है वह वर्ष 2021 तक जो है वो चालू कर दिया जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, भारत सरकार ने किस देश के साथ प्रवासन और गतिशीलता भागीदारी समझौते की पुष्टि के लिए अपनी मंजूरी दे दी है? तो भारत और किस, किस देश के साथ? तो वो देश है आपका फ्रांस, ठीक है। और फ्रांस के बारे में अगर बात करूं तो वहां कैपिटल क्या है? पेरिस। करेंसी क्या है वहां पर, मुद्रा क्या इस्तेमाल होता है? तो वहां पर मुद्रा यूरो भी इस्तेमाल करते हैं। हालांकि वहां का जो मेन मुद्रा है वो है आपका सी एफ पी फ्रैंक। और वहां के राष्ट्रपति का नाम क्या है? तो इमानुअल मैक्रोन, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, आरपी उलंगनाबी जिनका हाल ही में निधन हो गया है, वह पूर्व सांसद किस, किस राजनीतिक दल का प्रतिनिधित्व करते थे? आपको बताना है। मैं पहले आपको बता दूं, यह जो आरपी उलंग, उलंगनाबी जो है वो एमपी रह चुके हैं आपके डीएमके पार्टी के, ठीक है, याद रखिएगा। डीएमके कहां की पार्टी है भैया? तमिलनाडु का, ठीक है। चलो अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस राज्य सरकार ने देश में सबसे अधिक, सबसे अधिक रो, रोगी विभाग देखभाल पंजीकृत की है? सबसे बड़ा यानी highest inpatient department care जो है कंट्री में, भारत में खोला गया है, वो कौन से राज्य में? और यह खोला गया है आपका जम्मू एंड कश्मीर में। और जम्मू एंड कश्मीर के उपराज्यपाल का यानी लेफ्टिनेंट गवर्नर का नाम क्या है? तो कल रात को साढ़े ग्यारह बजे वाले क्लास में ही मैंने बताया था, गिरीश चंद्र मुर्मू। ठीक है, याद रहेगा ना। और लद्दाख का, तो लद्दाख के हैं राधा कृष्णा माथुर। तो ये थे आपकी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर 17 जनवरी का। इसका पूरा का पूरा PDF जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा success key98 dot in से, या फिर इसका पूरा का पूरा PDF आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा, वहां पर भी जो है वो शेयर कर दिया गया है। सो मेरे जितने भी भाई बहन देख रहे हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। आपका दिन बहुत अच्छा हो और अपने साथ साथ अपने मम्मी पापा का भी ख्याल रखिएगा। और एक बात जाते जाते यही बोलूंगा, क्लास का टाइमिंग देख लेना ताकि आपका एक भी क्लास मिस ना हो। और शाम को छह बजे पार्टनरशिप का सेकंड क्लास आने वाला है जो बहुत लाजवाब होने वाला है, मैं यही बोल सकता हूं, ठीक है ना। चलिए।